अधरनियत सवापती जी, राश्पती जी के अभी भाषन पर धन्यवाद देने के लिए मैं भी इस शर्चा में शामिल हुआ हूँ राश्पती महोदाया के भाषन में देश वाषियों के लिए प्रेरना भी थी, प्रोग्षाहन भी था और एक प्रकार से सत्य मार्द को पुरस्कृत भी किया गया था आधरने सभापती जी के पिछले दो धाई दिन में इस चर्चा में करीब सत्तर मानिय सांसदों ने अपने विचार रखे हैं इस चर्चा को समर्द बनाने के लिए राश्पती महोदाया के अभी भाषन को व्याख्याईद करने में आप से भी मानिय सांसदों ने जो योगदान दिया है इसके लिए मैं आप सबका भी आफ़ार बेक्ते पर दाएं आदर्या सभापती जी भारत के आजहादी के इतिहास में हमारी सांसदिय लोगतांतिक यात्रा में बहुत दशकों के बाद देश की जनता ने एक सरकार को तीसरी बार देश की सेवा करने आखा हुए साथ साल के बाद ये हुआ है कि दस साल के बाद कोई एक सरकार फिर से उसकी वापत सी हुई है और मैं जानता हूं कि भारत के लोकतंत्र की छे दसक के बाद आयुए घटना असामान ये घटना है और कुछ लोग जान बुश करके उससे अपना मूँ फेर करके बैठे रहे कुछ लोगों को समझ नहीं आया और जिनको समझ आया उन्होंने हो अल्ला उस दिशा में किया कि ताकि देश की जंता की इस विवेक बुद्धी पर देश की जंता के इस महत्वपुन निर्णे पर कैसे चाया कर दी जाए कैसे उसको ब्लकाउट किया जाए इसकी कोशिश हुई लेकिन मैं पिछले दो दिन से देख रहा हूँ कि आखिर तक पराजय भी स्विकार हो रहा है और दबे मन से कम मन से विजय भी स्विकार हो रहा है आदेने सहाती जी कॉंग्रेस के हमारे कुछ साथियों को मैं रदय से धन्यवाद करना चाहता हूँ क्योंकि नतीज़ आये तब से हमारे एक साथि की तरफ से मैं देख रहा था उनकी पाइट्रों को समर्खन तो नहीं कर देते लिए आखेले जिन्दा रहे के दोड़ रहते थे और मैं कहता हूँ वो जो कहते थे उनके मुझ में गीश सक्कर और यह मैं क्यों कह रहा हूँ क्योंकि उन्होंने बार बार ढोल पिता था एक तिहाई सरकार इससे बड़ा सत्य क्या हो सकता है कि हमारे दस साल हुए है बीस और बाकी है एक तिहाई हुआ है एक तिहाई हुआ है जो तिहाई बाठी और इसलिए उनकी भविशमानी को लिए मैं उनके मुह में गी सकता आदेनिय सभाबती जी दस वर्सों के अखंड एक निष्ट अभिरत सेवा भाव से की हुए कार्य को देश की जनता ने जी भरकर के समर्थन दिए देश की जनता ने आशिरवाद दिये है आदेनिय सभाबती जी इस चुनाओं में देश वाद्शों के विवेग बुद्धी पर गर्व होता है क्योंकि उन्होंने प्रपय गंडा को परास्त कर दिया है देश की जनता ने परफॉर्मंस को प्राथ्विक का दिये है प्रम की राजनीती को देश वाद्शों ने ठुकराया है और वरोसी की राजनीती पर विजय की महर लेगाई सम्मिधान के पचत्तरवे वर्ष में हम प्रवेश कर रहे हैं इस सदन के लिए भी ये पढ़ाव विशेष है क्योंकि इसे भी पचत्तर साल हुए है और इसलिए एक सुहग सहियोग है आदेने सवाबती जी मेरे जैसे बहुत लोग है इस देश के सारवजेने जीवन में जिनके परिवान में कोई गाउं का सरपंज भी नहीं रहा है गाउं का प्रदान भी नहीं रहा है राजनीती से कोई सरोकार नहीं रहा है लेकिन आज अनेक महत्वकों पदों पहुंच करके देश की सेवा करता हूँ और उसका कारण बाबा साब आमबेड करने जो संविधान दिया है उसने हम जैसे लोगों आउसर दिया और मेरे जैसे अनेक लोग है जिनको बाबा साब आमबेड कर द्वारा दिये गए संविधान के कारण यहां तक आने का आउसर मिला है और जन्ता जनार्दन ने उत्पर महर लगाई तीसरी बार आने का मुगा में गए आदेलिये सभापती जी संविधान हमारे लिए यह कोई आर्टिकल्स का कमपाइलेशन मात्र नहीं है हमारे लिए उसका स्पिरिट भी और उसके शब्द भी बहुत मुल्यवान है और हमारा मानना है कि किसी भी सरकार के लिए किसी भी सरकार के नीती निधारन में कार्य तलापों में हमारा संविधान लाइट हाउस का काम करता है दिशा दर्शक का काम करता है हमारा मारदर्शक आदेनिय सभापती जी मुझे आथ है मैंने जब लोकसभा में हमारी सरकार के तरफ से कहा गया कि हम 26 नमंबर को संविधान दिवस के रुपत मनाएगी तो मैं हरान हूँ जो आज संविधान की प्रत लेकर के खूदते रहते हैं दुनिया में लहराते रहते हैं उन लोगों ने विरोध किया का 26 जनवरी तो है तो संविधान दिवस क्रोन आए है और आज संविधान दिवस के माद्दम से आज समीधान घिवस के माद्यम से देश के स्कूल गॉलेटिज में समीधान की भावणा का समीधान की रच्या में क्या भूनिका रही है देश के जनमान में महापूरुस होने सम्मिधान के निर्मान में इन कारों से कुछ चीजों को छोड़ने का निर्णे किया इन कारों से कुछ चीजों का स्थिकार करने का निर्णे किया इसके विशे में हमारे स्कूल कॉलेजिज पर विस्तार से चर्चा हो निबंदस परदाय हो चर्चा सबाय हो एक व्यापक रूप से सम्विधान के प्रती आस्था का भाव जगे और सम्विधान के प्रती समझ भिक्सित हो देश वांचियों के लिए आने वाला पूरा कालखन सम्विधान हमारी सर्चे बड़ी प्रेणा रहे इसके लिए हम कोशिश करते रहे हैं और अब जब 75 वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं तो हमने इसे एक जन उत्सव के रुप में राष्ट व्यापी सो बनाने करता है अब अब इसे देश के कौने कौने में सम्विधान के भावना को सम्विधान के पिश्य को मकसद है उसके विशे में भी देश को अउगत कराने का प्यांस है आदनिय सभाबते जी देश की जनता ने हमें इसरी बार जो आउसर दिया है वो आउसर जिक्सिद भारत आत्म निर्वर भारत इस यात्रा को मजबूती देने के लिए इस संकल्प तो सिद्धी तक ले जाने के लिए हमें देश के कोटी कोटी जनों ने आशिरवाद दिये आदेनिय सभाबते जी ये चुना दस वर्ष की सिद्धियों पर तो मौर है ही लेकिन ये चुना भविष्ट के संकल्पों के लिए भी देश की जनता ने हमें चुना क्योंकि देश की जनता का एक मत्र भरोसा हम पर होने के कारण आने वाले सप्रों को संकल्पों को सीद्धियों के लिए हमें आउसर दिया आदेनिय सभाबते जी देश भलिनहाती जानता है देश ने पिछले दस वर्षों में हमारे देश की अर्थ बवस्ता को दस नंबर से पांट नंबर पर पहुंचाने में सभावता पर आए है और जैसे जैसे नंबर निकरता की सिद्धी के दर पहुंचता है एक की तरफ पहुंचता है तो चुनौतियां भी बड़ती हैं और कोरोना के कखीन कालखन के बावजुद संगर्ष की वैश्विक परिश्यों के बावजुद में तनाओ के वातावरं के बावजुद में हम अमारे देश की अर्थ बवस्ता को दस नंबर से आज विश्व में पांच नंबर मत पहुताने में चलाएं इस बार देश की जनता ने हमें पांच नंबर से तीन नंबर की एकनॉमिक पर पहुताने के लिए जनादेश दिया है और मुझे पक्का विश्वास है कि देश की जनता ने हमें जो जनादेश दिया है हम भारत की अर्थ बवस्ता को विश्व के टॉप तीन में पहुँचा के रहे हैं मैं जानता हूँ हादर ने स्वापती जी यहां कुछ ऐसे बिद्वान है जो यह मानते हैं इसमें क्या है यह तो होने ही वाला है यह तो अपने अप तीसे नंबर पर कहुंचने वाली है यह तो अपने अप हो ही जाएगा ऐसे विद्वान है अब यह लोग ऐसे हैं जिनों ने आटो पाइलोट मोर पर सरकार चलाने का या तो रिमोट पाइलोट को सरकार चलाने का उनको आदी है इसले वो कुछ करना धरने में विस्वाब नहीं करते हैं वो कुछ करने धरने में विस्वाब दे करते हैं वो इंतजार करना जानते हैं लेकिन हम परिश्रम में कोई कमी नहीं रखे आने वाले वर्षों में पिछले दस वर्षों में हमने जो किया है उसको गती भी बढ़ाएंगे उसका विस्तार भी बढ़ाएंगे और गहराई भी होगी उंचाई भी होगी और हम इस संकल्प को पुरा करने हो आदरिनिय सभापती जी चुनाव के दर्मियान में देश वाच्छों को कहता था कि जो दस साल हमने काम किया है हमारे जो सपने और संकल्प है उसके हिसाब से तो ये एक्पेटाइजर है में कोर्थ तो अभी शुरू होगा आदरिनिय सभापती जी आने वारे पांच साल मूल सुविदाओं के सेटुरेशन के और हम एक सामान्य नागरी की जो रोजबरा की जिन्दगी की आवशक्ताएं होती एक गरिमा पूर्ण जीवन जीने के लिए जिन व्यवस्ताओं के जिन सुविदाओं के जिस प्रकार के गवर्णन्स की आवशक्ताएं होती है हम इन मुलगूत सुविदाओं के सेटुरेशन का यूग के रुप में उसको परिवर्टिक करना चाहते हैं आधनिय सभाफती जी आने वाले पांच वर्ष गरीबों के खिलाफ निन आयद लड़ाई के हैं आने वाले पांच वर्ष गरीबी के खिलाफ गरीबों की लड़ाई और मैं मांगता हूँ गरीब जब गरीबी के खिलाफ लड़ाई के लिए एक सामर्त के साथ खड़ा हो जाता है तो गरीबों की गरीबी के खिलाफ में लड़ाई सभलता को प्राफ्ट करती है और इसलिए आने वाले पांच साथ गरीबी के खिलाफ लड़ाई के मिरनायक वर्षा है और ये देश गरीबी के खिलाफ लड़ाई में वीजई होकर के रहेगा ये पिछे एक रस साम के अनुभव के अधार पर मैं बहुत इस बात से कह सकता हूँ अधनिया सभापती की जब देश दूनिया की तीसरी बड़ी इकोनोमी बनेगा तो इसका उलाव इसका प्रभाव जीवन के हरक्षेत्र पर पड़ने वाला है विकास के विस्तार के अनेक आउसर उपलब्द होने वाले हैं और इसलिए जब हम दुनिया की तीसरी नमबर की इकोनोमी बनेगे तब भारत के खर्सकर पर सकारत्मक प्रभाव तो होगा लेकिन वैश्वित परिवेश में अभुत्पुर्व प्रभाव प्रभाव पैदा होने वाले हैं आदेनिया सभापती जी हम आने वाले कालखन में नए स्टार्टफ का नई कंप्रियों का वैश्विक उभार देख रहे हैं और मैं देख रहा हूं कि आने वाले कालखन में हमारे टियर टू टियर थी सिटीज भी ग्रोथ एंजिन की भूमिका में देख रहा हूं कि आदेख रहा हूं कि आदेख रहा हूं कि यह सपाब दी टेक्नोलोजी डिवन सपाब दी और इसलिए हम कई नए सक्टरस में नए फुद्प्रिंट्स भी अवश्चे से देखें जी आदने सभापती जी आने वाले प्राव साल में पब्लिक ट्रांस्पोर्ट में बहुत तेजी से बड़लाव आने वाला और इसका लाव भारत के कोटी कोटी जनों को जन्द से जन्द मिले उस दिशा में हम गंभीता से आगे बढ़ना चाहते हैं हमारे छोटे शहर जाए खेल जगब हो जाए शुच्छा जगब हो जाए इनोवेशन हो जाए पैटन की रिजिस्ट्री हो मैं साथ के जहां हूँ कि हमारे छोटे छोटे शहर होचारों के ताजार में से शहर भारत में एक विकास का नया इत्याद गणने वागते हैं मैंने पहले भी कहा है कि भारत के विकास यात्रा में प्यारब प्रमुकिस्तान में इसका सशक्तिकरण उनको अवसर ये बहुत बड़ी ताकत देने वाले हैं आजनिया सवाब अपीदी हमारे देश के किसान हमारे देश के गरीब हमारे देश के मुआव और हमारे देश की नारी शक्तिकरण आजनिया सवाब अपीजी हमने हमारे देश के हमारे जो फूस्तस है उसको हमने रेखांकित किया है आजनिया सवाब अपीजी यहां भी कई साथ्मों ने खेती और किसानी को ले करके हरे अपिस्तार से अपने विचार रखे हैं और अनेक बाते शकारत में रुप से भी रखी है मैं किसानों को लेका सबीरी सबस्चों को हमारे खेती हर प्रकार से लाबकारी हो प्रकार को लाबकारी हो उसका हमने हमारा धान केमी पिया है अनेक हो नहीं हो नहीं किसानों पाकर देने का प्रयास किया है चाये खसल के लिए रण हो अधाता नए गी पिसानों को उखलब दहो आद की कीमत उचीत हो और फसल भीना का लाद पहले की सारी मुशिबते फूर करें किसानों को सब्सक्राइब देखे लो चाये एमस्पी पर खरीद की गांग हो अमने पुराने सारे रखोंट पोड़ करें किसानों को दाखे लो एक पकार से जीजिसे बाजार तक हमने किसानों के लिए हर गवस्ता को बहुत माइक्रो प्लानिंग के साथ मजबूती देने का भरपूर बरसक प्रयास किया है और गवस्ता को हमने चाग चौबंद किया है आदरिये चभापती जी पहले हमारे देश में छोटे किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड लोन पाना की करीड करीड लोके बरारता बहुत मुश्चित सब्सक्ति उनके सिंग्या अधिन हमारे लीक्शित कारण, किसान क्रेडिट कारद मिस्तार के कारण, आधनिय सभागत एक हमने किसानी को एक ब्यापर शरुद में देखा है। किसान क्रेडिट कार्ड पश्रूप बाने तो और मच्वारों को किसान क्रेडिट कार्ड का हमने जाद मुहेब रहा है किसानों का हेटी के काम लेए इसके किसानों के मज़िटी देए इसके किसाने में हमने का आदिन श्राक्पीर कार्ड कांग्रेस के कारटान में दस साल में एक वार किसानों के कर्ड माभी की बहुत दोल जिते गए और एक बड़कर के बाते बड़कर के पिसानों को गुम्रा कर रहे था पर सब प्यास किया रहा था और साथ हजार करोर की कर्जमा के उतका इतना हला मचाया इतना हला मचाया और एक अनुमान था उसके लाभार थी शरीड देश के तीन करोर किसान थी सामाने गड़ी छोटे किसान का तो उसमें नामों निशान नहीं था जिसको सबसे जरुवत थी इसकी उनकी योजना में कोई परवान नहीं थी और उन तक कोई लाभ पहुँच भी नहीं पाया था लेकिन आगर ये सभापती जी जब किसान कल्यान हमारी सरकार के रदय में केंडर में हो तो नीटिया कैसी बनती है कल्यान कैसे होता है लाभ कैसे पहुँचता है उसका मैं इस सदन को उदहार देना चाहता हूँ आदेने सभापती जी हमने प्रदान मंत्री किसान सम्मान योजना चलाई और प्रियम किसान सम्मान योजना का लाभ दस करोर किसानों को हुआ है आट सर छे सान में तीन लाख करोर रुपिये हम किसानों को देख चुके हैं आदेनियत सभापती जी आदेनियत सभापती जी देख रहा है चूट खलाने वालों की सत्य सुनने की ताकत भी नहीं हो थी जिनका सत्य से मुकामला करना इसके लिए जिनके हौसले नहीं है वो बैठ करके इतनी चर्चा के बार उन्होंने उठाए हुए सवालों के जवाब भी सुनने की हिम्मत नहीं है इन्होंने ये अपर हाउस को अपमानित कर रहे हैं इस अपर हाउस की महान परंपरा को अपमानित कर रहे हैं आदरियत सभापती जी देश की जनता ने हर प्रकार जोंको इतना पराजीत कर दिया है कि अब उनके पास गली महले में कीखने के सिवाए कुछ बचा नहीं मारे भाजी ओ हल्ला और मादान छोड़के भाग जाना यही उनके नसीब में लिखा हुआ मानिय सदेश शंगन अत्यंत दर्दनाक पीडा दाएक ऐ मरिया दित आचलन से देख कर महूँ साशन तीसरे निरंतर लगातार का आलमी है छे दशक के बाद मैंने चर्चा की और मैंने अनुरोद किया कि पर्तिपक्ष के नेता को बिना बे रोग टोग बोलने का सुवसर दिया आज वो सदन छोड़कर नहीं गए है मरियादा छोड़कर गए है आज उन्होंने मुझे पीट नहीं दिखाई है बारत के सुवधान को पीट दिखाई है आज उन्होंने मेरा अनादर और आपका अनादर नहीं किया है उस सफ़त का अनादर किया है जो सुवधान के तैटली है बारत के सुवधान की इस से बड़ी अपमानित बात नहीं हो सकता ऐसा कैसे हो सकता है हाउस अफ एल्डर्स दियपर हाउस हमें देश का मार्ग दुर्शन करना है मैं उनके आच्रन की बरसना करता हूँ देश के 140 क्रोड लोग इसे हाथ होंगे सदन का मत्रव है सत्ता पक्ष की बात सुनो जब आपने अपनी पूरी बात कह दी मानिये सदशेगन आप सब जानते हैं कल देर रात तक चर्चा रखी गई हर सदशे को मौका जिया गया इट इस अनकेशन वेर देव चैलेंग इंडियन कॉंस्टिटूशन देव आउट्रेज्ट देव इंडियन कॉंस्टिटूशन देव डिस्रिगाड़ेड देव अउथ देव अंडर्टेकन मैं इस कुर्ची पर बैठकर कि इतना दुखी हूँ कि भारत के सुईधान का इतना बड़ा अपमान इतना बड़ा मजाक भारत का सुईधान हाथ में रखने की किताब नहीं है जीने की किताब है मैं आशा करता हूँ कि वो आत्म चिंतन करेंगे मंतन करेंगे अपने दिल को टटो लेंगे और करते भी पराएंगे मानिये प्रधान मंत्री जी आदेनिये सभापती जी आपकी वेदना मैं समझ सकता हूँ एक सो चालीस करोर देश वाचियों ने जो निन्ने दिया है जो जनादेश दिया है इसे ये पचा नहीं पा रहे है और कल उनकी सारी हरकत फेल हो गई तो आज उनका वो लराई लड़ने का भी होसला नहीं था और इसलिए उम्मैदान छोड़कर के भाग दे है आदनिये समापती जी मैं तो कर्तव्य से बंदा हुआ हूँ और नहीं मैं यहाँ कोई डिबेट पे स्कोर करने के लिए आया मैं तो देश का सेवक हूँ हुआ हमने देश के किसान को मुसिबत पर नहीं आ रहे दिया और हमने करीब परी बारा लाग करोड रुपिया फर्टिलाजर में सबसीड़ी दी है और जो भारत के आजादी के इत्यास में सर्वातिक है और उसी का परनाम है कि हमारे किसान को फर्टिलाजर का इतना बड़ा बोच उस तक हमने जाने नहीं दिया सरकार ने अपने कंदे पर उसको उठा लिया आदे ने सभापती की हमने MSP में भी रिकार्ड बढ़ोतरी की है इतना ही नहीं खरीद के भी रिकार्ड बनाए पहले MSP की गोशना होती थी लेकिन किसानों से कुछ भी लिया नहीं जाता था बाते बताई जाती थी पहले की तुल्दा में अनेक गुना ज़्यादा खरीदी करकर के हमने किसानों को सामर्थवान बनाने का प्यास आदे ने सभापती जी दस वर्सों में हमने कॉंगरेस सरकार के तुल्दा में धान और गेहुं किसानों तक ध्राई गुना अधिक पैसा पहुचाया और हम आने वाले पांच साल सरफ इसी का इंक्रिमेंटल बृद्धी करके रुकना नहीं चाहते हैं हम नएने खेत्रों को उन कठिनायों का अध्यन करके उसकी मुक्ती के लिए प्रयास कर रहे हैं और इसलिए आध्यारिज हमापते जी अन्न भंदारन का विश्व का सबसे बड़ा भियान हमने हाथ लिया है और लाखों की ताइदाद में विकेंद्रिती ववस्ता के तहट अन्न भंदारनों की रचना करने की दिसा में काम चल पड़ा है फल और सब्जी एक ऐसा ख्षेत्र है हम चाहते हैं किसान उस तरब मुड़े और उसके बंदारन के लिए भी एक व्यापक इंफ्रासक्र की दिशा में हम काम कर रहे हैं आदर्णिय सभापती जी सबका साथ सबका विकास इस मूल मंत्र को लेकर के हमने देश सेवा के हमारी यात्रा को निरंतर विस्तार देने का प्यास किया देश वाज्यों को गरिमा प्रून जीवन देना यह हमारी प्रात्पिकता रही है आज़ाजी के बाद अनेक दसों को तक जिनको कभी पूछा नहीं गया आज मेरी सरकार उनको पूछती तो हैं उनको पूजती भी है हमारे दिव्यांग भाई भेनों के साथ हमने मिशन बोड में उनकी कठिनाईयों को समझ करके माइक्रो लेवल पर उसको एड्रेस करने का प्रयास किया है और व्यवस्ताएं विक्सित किरने का प्रयास किया है ताकि वे गरिमा पूर्ण जीवन जी सकें और कम से कम किसी का सहारा उनको लेना पड़े इस दिशा में हमने काम किया है हादरी सभापती जी हमारे समाज में किसी ने किसी कारन बस एक उपेक्षित वर्गव यहने एक प्रकार चे समाज में बार बार हर्दूत होने वाला वर्ग वो ट्रांसजेंडर वर्ग है हमारी सरकार ने ट्रांसजेंडर साथियों के लिए कानून बनाने का काम किया है और जब पस्षिम की दुनिया के लोग यह सुनते हैं तो उनको भी गर्व होता चाब भारत इसना प्रोग्रेसिव है भारत के तरफ बने गर्वी की नजरे से देखा जाता है हमने उनको मुक्ष धहरा में लाने का प्रयास शुरूत किया है आपने देखा होगा पद्मा एवोर्ड में भी ट्रांस जेनर को अवसर देने में हमारी सरकार आ गया है आदेने सभावत हैं कि हमारे गुमंत जनजातिय समुदा है हमारे गुमंत साथी हमारे बंजारा पविवार उनके लिए एक अलग कल्यान बौर्ड बनाया है ताकि उनकी आवश्रक्ताओं को हम एड्रेस कर सकें और उनको भी एक स्थाई सुरक्षीत और संभावनाव वाला जीवन प्राप्त हो उस दिशा में हम काम कर रहे हैं आदेने सभावती जी हम एक शब्द लगातार सुनते आया है PBTG, PBTG, PBTG हमारे जनजाती के समुव में यह सबसे पीशे रहा हुआ और आजहादी के इतने सालों के बाद भी जिन्हों ने उनको नीकर से देखा वो का पता चलता है कि कैसी हालत में जीते हैं उनकी तरब किसी ने नहीं देखा हमने एक विशेश विवस्ता की है और PM जन्मन योजनाव के आता है 24,000 करोट यह समुदा बिखरा हुआ है छोटी संग्या में बोट की उनकी ताकत नहीं है और यहाँ देश की परंपर ऐसी जिसकी बोट की ताकत है उसी की चिंता करना लेकिन समाज के ऐसे अती पिशड़े लोगों की कुछ चिंता नहीं करता है हमने वो चिंता की है क्योंकि हम बोट की राजनी की करता है हम विकास की राजनी की करता है आदरी सभापती जी हमारे देश में पारंपारिक पारिवारिक कौशल्या भारत की विकास यात्रा का और व्यवस्था का एक अंग रहा है जो हमारा विश्वकर्मा समूर है जिनके पास परंपरागत उसे हुनर है और जो समाज की आवश्रक्ताओं को पूरी करता है लेकिन उनकों कोई अड्रेस ने किये गया हमने करीब करीब 13,000 करोड रुपे की होजना से विश्वकर्मा समूर्दाय को आधूरिक्ता की दरफ ले जाना उनके अंदर पॉपेशनलिजम आई फादर निस हभावती जी गरीबों के नाम पर बैंकों का राष्ट्यकन तो क्यार दिया गया था लेकिन मेरे रहडी पट्री वालों को कभी बैंक के दरवाजे तक देखने की हिम्मत नहीं होती थी हालत थी पहली बार देश मैं पी-म स्वनीदी योजना के तहद रहडी पट्री वालों की चिंता की लिए पट्री वालों को बैंकों से लोन मिले हैं वे लगातार बैंक वाले भी खुष हैं लेने वाले भी खूष हैं और जो कल फुट पात पर एड़ी बैठता था आज एक छोटी दुकान दिशा में बनाने की दिशा में आगे बढ़ रहा है जो पहले खुद मद्दूरी करना था आज एकात्दों को रोजगार देने की दिशा में काम कर रहा है और यही कारण है कि गरीब हो गलीद हो पीछड भाती जी हम विमेन लेट डेवलोप्मेंट की बात करते हैं दुनिया के प्रगतिशिल देशों के लिए भी विमेन डेवलोप्मेंट तो बहुत स्वाभाविस फिकार करते हैं लेकिन विमेन लेट डेवलोप्मेंट की बात करते हैं तो उनके भी उत्सा में थोड़ी कमी न जराती ऐसे समय भारत ने नारा नहीं निश्टा के साथ विमेन लेट डेवलोप्मेंट की और कदम बढ़ाए और महिला ससक्तिकर्ण का लाब आज दिख रहा है फरक्षेत्र में दिख रहा है और भारत की विकास यात्रा में वो कॉंटिबूट कर रहा है मैं आदेनिये सांसत सुधामूर्ती जी का अभार व्यक्त करता हूं कि कल उनने चर्चा में महलाओं के आरोग्य के विशे पर बल दिया था और उसका महात्मे क्या है उसकी आवश्यक्ता क्या है उसका बड़े विस्तार थे उन्होंने कहा था और उन्होंने एक बात है यह भी बड़ी emotional बताई थी कि मा अगर चले गई तो उसका कोई उपाई नहीं होता फिर नहीं मिल सकती ये भी बड़ी भावात मक्तातों ने बताया था बिमेन हेल्थ, सैनिटेशन, वैलनेस पर हमने दस वर्सों में एक प्राइवरिटी सेक्टर के लिए आपके काम किया है आदरनी सभापती जी, टॉयलेट हो, सैनिटरी पैड्स हो, गैस कनेक्शन हो, प्रेग्नेंसे के दौरान वैक्सिनेशन की व्यवस्ता हो और इसका फाइदा हमारे देश की माताओं बेहनों को मिला है आदरनी सभापती जी, आरोग्य के साथ साथ महिलाए आत्मनिर्वर बने उस दिशा में भी हम लगातार काम कर रहे हैं बीदे वर्षव में हमने जो चार करोर घर बनाए है उस में से ज्यादातर घर हमने महिलाओं के नाम पर देशा है बैंकों में खाते खुलने से मुद्रा और सुकन्या समृद्धी जैसी योजना से आर्थिक फैसलों बैं हैं महिलाओं की भुमी का भी बड़ी है भागीदारी भी बड़ी है और एक प्रकार से वो परिवार में भी अब निरने प्रक्रिया का हिस्सा बनने लगी है आदेने सभावति की विमें सेल्फ हेल्फ ग्रूप्स उससे जुड़ी दस करोड बहने उनका आत्मवास्वास तो बढ़ाई बढ़ा हैं उनकी आई भी बढ़ी हैं अभी तक एक करोड बहने जो ये सेल्फ हेल्फ ग्रूप में काम करती हैं छोटा छोटा गाउं में कारोबार करती हैं मिल करके करती हैं किसी गाउंवालों की भी नजर नहीं जाती हैं प्रक्राव आज मैं बड़े गर्व से कह सकता हूँ कि उनी में से एक करोड बेहने लखपती दीदी और हम आने वाले समय में ये आखणा तीन करोड बेहनों को लखपती दीदा जबानाने की तुछा में बढा रहे हैं आदेने सभावती जी सरकार का प्रयास है कि हर नए सेक्टर को हमारी महिलाएं लीड करें को अगवाई करें उद्धिशा में हम प्रयास कर रहे हैं नई टेक्नलोजी आती है लेकिन महिलाओं के नसीब बहुत बहुत आखिर में आती है हमारी कोशिश है कि नई टेक्नलोजी का पहला आउसर हमारी महिलाओं के हाथ लगे और वे इसको बढ़ाएं और इसी के तहट नमो ड्रोन दीदी ये अभियान बहुत सफ़त आपुरवग आगे बढ़ा है और आज गाउं में किसानों को मदद करने का टेक्नलोजी के मार्दम से काम गाउं की हमारी महिलाओं करी है और मैं जब उन से बात कर रहा तो मुझे कह रही है अरे साहब हम दो कभी साइकल भी नहीं चलाना जानते हैं आपने हमें पाइलट बना दिया है और पुरा गाम हमें पाइलट दीदी के नाम से जानने लगा है और इस करीमा पुर्ण व्याद उनके जीवन में आगे बढ़ने के लिए बहुत बड़ी ताकत बन जाता है एक बहुत बड़ा ड्राइविंग फोर्स बन जाता है